है यो एब्रीबन कैसे वाव सब्सक्राइब आप ठीक होंगे अज़र दाने के फेस्बुक की आईडी कैसे पर्मानेंट करते हैं अतलब पर्मानेंट के लिए अगर आप अपनी फेस्बुक की आईडी जलीट करना जाते हैं अगर आप लॉगर आप लॉग इं करते हैं है तो आप ओधाटोव की ऑपनी ब्रीट को लिखाया जाएंगा इसली करते हैं वीडियो के लाट जरूत जड़एगा और अपना फीडगैक जरूत दीजेगा की वीडियो कैसे लगा आपर लगू को सब्सक्राइब दोस्तों हमें अपनी Facebook के सेटिंग में जाना है दिश्याँ सेटिंग दिख रहे हैं, सेटिंग क्लिक करेंगे प्या करने कि कुछ रता इंटर्फेस ओपने क्या जाएगा आड लाइख इमेल लग आपटाओं में दिखा रहा हूँ, आपकी फोन में भी इम ऐता ही इंटर्फेस ओपने क्या है ठीच है उसकार यह देख लिखा हूआ है account इस फिर click करेंगे click करने के बाद यह नेचे scroll करें इस फिर click करेंगे click करने के यह देख लिखा हूआ है account only tip and control token इस फिर click करेंगे क्लिक करने के यह देखिया और लिखा हुआ है इसका मतलब यह न कि अगर आप मतलब कोई भी इंसन पास अभी हो जाता है या फिर एक स्पाय हो जाता है वो उनके लिए है या अपना प्रोड के लिए नहीं है तो हमें अपने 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 तो हम इस पे क्लिक करेंगे क्लिक करने को यह देखिए नहीं किसा है Deactivating और Deleting Your Facebook Account यहां लिखा है Deactivate Account अगर इस पे अगर आप क्लिक करते हैं तो आपका permanently delete होगा temporary में delete होगा अलिजे अगर आप अपले Facebook लेना चाहते हैं पुष्टायम के लिए बंद करना चाहते हैं तो आप यहाँ Deactivate Account पे क्लिक कर देंगे इसके इसके क्लिक करेंगे तो आपका ID store नहीं करेंगा पुष्टायम के लिए जदा कप लॉग इन नहीं करेंगे तब तो आपका ID store नहीं करेंगा क्लिक करने को आप continue पर क्लिक करदेंगे जैसे ही continue पर क्लिक करेंगे कि आपसे रेजन पुछा है कि आप अब अबने Facebook एकाउंट को क्यो डियेट करना चाते हैं तो आप कोई सा भी region चूच करेंजेगो तो मैं यहाँ चूच कर लिता हूँ I no longer find Facebook useful ओके तो पर क्लिक करता हूँ क्लिक करने को यहाँ continue पर क्लिक करता हूँ यह पॉद इसको छोड़ता है यहाँ नीचे continue पर क्लिक करता है continue पर क्लिक करने को यह देखे लिक रहा है यहाँ पर सेब फोड़कर आप अपने पोस्ट को सेब करना चाते हैं तो यहां Photo, Activities log पे क्लिक करेंगे, और आप अपने Facebook के Information को डावर्ड करना चाते हैं, तो यहां Download Info पे क्लिक करेंगे, पर माल इसे तो लिखर आपको अपने Farmation के Copy करके Transfer करना है, तो यहां टास्टर इंफो के क्लिक करेंगे, तो मुझे कुछ नहीं करना है, तो मुझे अपने अकाउंट को पर्मानेंटी ग्लीड करना है, तो कोई साथ भी ऑप्सन नहीं चूच करोगा, तो यहां चूच करना है, तो यहां continue पर click कर देंगे, ख्लीक करने को आपको अपना जो भी पासवर्ड होगा, उसको फिट करने के बोलेगा, यहां देखी निखा हुए, for your security, please जिटी, enter your password to continue, आप अपना जो भी पासवर्ड डाले होंगे, उसको यहां फिट कर देजेगा, अगर आप माल रिचे, अगर आपको पासवर्ड नहीं पासवर्ड इंटर करने को यहां continue पर क्लिक करते हैं, जाते ही हम continue पर क्लिक करेंगे, यहां दीखें लिक क्या जाए, confirm permanent account deletion, okay, अपको within 30 days के अंदर अगर आप login करते हैं, तो आपका account फिर से reactivate हो जाएगा, तो हमें यही कोशिस करना है कि हम 30 days तब अपना account को login ना करें, 30 days के बाद automatically आपका जो भी account है, डिलेट हो जाएगा, पर्मानिटी डिलेट हो जाएगा, तो यहां हम नीचे डिलेट अकाउन पर क्लिक करते हैं, देखें हमारा जो भी account है, वो डिलेट हो चुका है, ओके, हम यहां पर अपने account को login करते हैं, अब लोफ, यह दिखें, login यह दिखें लिख रहा है आपके, यह अपने account is scheduled for deletion on routine, अप्रेंट 24, बतलक 14 अप्रेंट तक आपका जो भी account है यह वो डिलेट हो जाएगा, ओके,